नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को prems home plan पर और आप सभी देख रहे हैं दोस्तों आज का हमारा ये मॉडल। जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे दोस्तों। और बैकग्राउंड पर आप सुन रहे होंगे, आपको सुनाई दे रहा होगा थोड़ा सा नॉइस आ रहा है क्योंकि बारिश के कारण मैं बारिश में वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और मेरा जो घर है खुद का वो ऊपर का जो रूफिंग है टीन सेट से हो, इसी कारण थोड़ा सा बारिश की वजह से नॉइस आ रहा है दोस्तों, तो उसको आप इग्नोर करिएगा। तो आज का हमारा जो दोस्तों टॉपिक है वो है 35 बाई 40 फीट के अंदर। जैसे कि आप ये मॉडल देख रहे होंगे 35 फीट बाई 40 फीट के अंदर हम, हमने हमारे एक सब्सक्राइबर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से तैयार किया हुआ है। और ये जो प्लॉट था वो जो तीन साइड था, यानी इस साइड की ओर और इस साइड की ओर और बैक साइड की ओर से ये क्लोज था और फ्रंट साइड की ओर ओपन था। इसी कारण हमने कुछ इस तरीके से थोड़ा सा गार्डन एरिया छोड़कर इस घर को बनाया हुआ है, प्लान को बनाया हुआ है। और ये तीन बेडरूम के साथ हमने घर का नक्शा जो है वो तैयार किया हुआ है। जैसे कि आप यहाँ पर मॉडल पर देख रहे होंगे, यहाँ पर फ्रंट साइड की ओर आपको एक काफी बड़ा सा गार्डन के लिए स्पेस देखने को मिलेगा ओपन। और यहाँ पर आपको देख लीजिए होंगे, यहाँ पर एक पोर्च भी आपको हमने डिजाइन किया हुआ है। और बाकी जो विंडो का डिजाइन है फ्रंट साइड की ओर कुछ इस तरीके से आने वाला है। ऊपर का एलिवेशन दोस्तों हमने सिंपल पर रखा हुआ है, आप भी ऐसे कुछ सिंपल पर करना चाहे तो कर पाएंगे या इसको डिजाइनिंग करना चाहे तो अपने हिसाब से डिजाइन यूज कर पाएंगे। जैसे कि आप ये मॉडल देख रहे होंगे दोस्तों, 35 फीट बाय 40 फीट के अंदर हमने लिया हुआ है, लेकिन फ्रंट साइड की ओर उसी में से थोड़ा सा स्पेस हमने गार्डनिंग करने के लिए भी दिया हुआ है। आप देख रहे होंगे ग्रीन स्पेस यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। और इसके अंदर की ओर सबसे पहले आप देख लीजिए, यहाँ पर फ्रंट साइड की ओर आपको एक छोटा सा पोर्च देखने को मिलेगा। तेरह बाई नौ फीट के अंदर हमने ये पोर्च को डिजाइन किया हुआ है। और यहाँ पर फ्रंट साइड की ओर आपको दो काफी बड़ा सा विंडो देखने को मिलेगा और विंडो का एलिवेशन कुछ इस तरीके से आने वाला है। और इसी पोर्च से आपको यहाँ पर एक डोर देखने को मिल रहा होगा, जिस डोर से एंट्री करके दोस्तों आप अंदर की ओर जाते हैं तो सबसे पहले आप ये पहुंचेंगे यहाँ पर। ये रहेगा आपका एक हॉल रूम, जो आप स्पेस डाइनिंग के लिए या आप कुछ इस तरीके से आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर पाएंगे इस रूम को। तेरह बाई ग्यारह फीट के अंदर आएगा आपकी ये हॉल रूम। और इसी हॉल रूम के साइड पर आपको देख रहे होंगे यहाँ पर स्टेयर के साइड में एक छोटा सा डोर फ्रेम साढ़े तीन फीट चौड़ाई पर दिया हुआ है हमने एक डोर फ्रेम। जिस डोर फ्रेम से आप एंट्री करके जाते हैं दोस्तों तो आप पहुंचेंगे यहाँ पर। ये रहेगा आपके सामने एक छोटा सा किचन नौ, नौ बाई नौ फीट के अंदर, नाइन इंटू नाइन फीट के अंदर आएगा ये किचन दोस्तों। उसके बाद आपको यहाँ पर देख लीजिए इस साइड की और किचन के साइड पर आपको एक जीना हमने स्टेयर केस कुछ इस तरीके से चढ़ाया हुआ है, आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। उसके बाद आपको इसी हॉल रूम के साइड पर आपको यहाँ पर एक डोर देखने को मिलेगा, जिससे एंट्री करके जाएंगे दोस्तों तो ये रहेगा आपके सामने एक मास्टर बेडरूम, या आप इसको गेस्ट रूम की तरह यूज करना चाहे तो कर पाएंगे। तेरह फीट बाई ग्यारह फीट के अंदर आएगा इस बेडरूम। और इसी बेडरूम के साथ अंदर से आपको यहाँ पर एक डोर देखने को मिलेगा, जिससे एंट्री करके जाएंगे तो ये रहेगा इस बेडरूम के साथ अटैच एक वॉशरूम, जिसका साइज आने वाला है फाइव इंटू एट फीट के अंदर। और इस जो आपका इस जो बेडरूम के साथ अटैच में जो वॉशरूम रहेगा उस वॉशरूम पर वेंटिलेशन हो, उसके लिए हमने बैक साइड पर आपको यहाँ पर वेंटिलेटर हमने दिया हुआ है। और ये रहेगा जो ओपन हमने स्पेस छोड़ा हुआ है पीछे की ओर, ताकि ऊपर से हमने जाली से कवर किया हुआ है, ताकि आपके घर में पूरे वेंटिलेशन के लिए कोई दिक्कत ना हो। उसी कारण हमने इसको डक यानी ओपन छोड़ा हुआ है, आप देख रहे होंगे। उसके बाद आपको इस साइड की ओर जो हॉल रूम था उसके आपको ठीक मिडिल पर यहाँ पर एक डोर देखने को मिलेगा दूसरा, जिससे एंट्री करके जाते हैं तो ये रहेगा बारह बाई ग्यारह फीट के अंदर एक बेडरूम, और इस बेडरूम पर वेंटिलेशन मिले उसके लिए हमने यहाँ पर एक विंडो का यूज़ किया हुआ है, आप देख रहे होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर देख लीजिए मिडिल पर एक डोर यहाँ पर तीसरा देखने को मिलेगा, जिससे एंट्री करके जाएंगे तो ये छः बाई आठ फीट के अंदर रहेगा लेट बाथ, जो बाहर हॉल रूम के साथ कनेक्टिंग रहेगा, और इसका साइज आने वाला है सिक्स इंटू एट फीट के अंदर। और इसके साथ भी एक वेंटिलेटर हमने यूज किया हुआ है जो कनेक्टेड रहेगा। पीछे हमने एक छः बाई तीन फीट का डक यानी ओपन स्पेस छोड़ा हुआ है उसके साथ कनेक्टिंग। उसके बाद आपको स्टेयरकेस के नीचे की ओर से आपको जो स्पेस देखने को मिल रहा होगा वहां पर भी आपको एक डोर नजर आ रहा होगा, जिस डोर से एंट्री करके जाएंगे दोस्तों तो ये रहेगा आपका एक तीसरा बेडरूम, जिस बेडरूम का साइज आने वाला है दोस्तों बारह फीट बाई ग्यारह फीट के अंदर। और इस बेडरूम पर भी वेंटिलेशन हो उसके लिए हमने यहाँ पर एक विंडो दिया हुआ है। और आप इस स्टेयरकेस से होते हुए देख लीजिए, जो स्टेयरकेस आप देख रहे होंगे इस स्टेयरकेस से होते हुए ऊपर की ओर जाते हैं दोस्तों तो आप इसके यहाँ पर पहुंचेंगे। फिर यह वाला डोर से एंट्री करके आप ऊपर की ओर आएंगे तो आप इस छत पर पहुंच पाएंगे कुछ इस तरीके से। और जो पीछे हमने डक यानी कि स्पेस जो था ओपन छोड़ा हुआ था ऊपर से लेकर नीचे तक, उसको हमने ऊपर ले आकर कुछ इस तरीके से जाली से कवर अप किया हुआ है ताकि वेंटिलेशन में आपके घर में कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों इसका टॉप व्यू जो है कुछ इस तरीके से आने वाला है। तो दोस्तों यही था आज का हमारा सिंपल सा प्लान। आपको कैसा लगा कमेंट में आप जरूर बता देना। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके आपका साथ दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching Premise home plan.